डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Dular में। बच्चों, ये Class 4 का इंग्लिश बुक है और ये चैप्टर 4 है। इस चैप्टर का नाम है The Squirrel. मैं बचपन से पढ़ते आ रहा हूँ, कोई हिंदी या इंग्लिश बुक में ज़रूर गिलहरी का कोई ना कोई एक चैप्टर दिया रहता है। यहाँ भी उसी तरह का एक चैप्टर दिया हुआ है गिलहरी के बारे में। आप लोग गिलहरी जरूर देखे होंगे। यहाँ पे ये पिक्चर दिया हुआ है, बहुत सुंदर सा जीव है ये, चूहे के जैसा होता है, पेड़ों पर रहता है, ये घर के अंदर नहीं रहता है। तो ये चैप्टर में भी गिलहरी के बारे में दिया हुआ है। आइए हम लोग इसको पढ़कर देखते हैं। Harshita and Yash were sister and brother. Harshita और यश दोनों भाई बहन थे। Harshita was 9 years old and Yash was 3 years old. Harshita 9 साल की थी और यश जो था वो 3 साल का था। Harshita was reading in class 4 but Yash was not a school going boy. Harshita 4 class में पढ़ती थी लेकिन यश जो था वो अभी स्कूल नहीं जाता था। They lived in a small house. वे लोग एक छोटे से घर में रहते थे। There was a garden behind the house. और उनके घर के पीछे एक बगीचा था। It was very beautiful. यह बहुत ही सुंदर बगीचा था। There were trees of coconut, mango, guava, pomegranate and papaya. और वहाँ पे कई सारे पेड़ थे, जैसे कि नारियल का, आम का, अमरूद का, अनार का और पपीते का पेड़ था। There were some beds of flowers. वहाँ पे कुछ फूलों के पौधे थे जिसमें बहुत सुंदर सुंदर फूल खिले होते थे। There was a tulsi plant at the gate of the garden. Garden के गेट में एक तुलसी का पौधा था। तुलसी का पौधा अक्सर लोग घरों में लगाते हैं, उसकी पूजा की जाती है। This garden was home of a squirrel. और ये बगीचा गिलहरियों का घर था, मतलब वहाँ पे बहुत सारी गिलहरी रहा करते थे। One day Harshita and Yash were playing in the garden. एक दिन हर्षिता और यश उस बगीचे में खेल रहे थे। Yash saw The Squirrel. यश ने एक गिलहरी को देखा। He asked, sister what is this. फिर उसने अपनी बहन से पूछा कि दीदी ये क्या है? It is a squirrel. तो उसकी दीदी ने बतलाया कि ये एक गिलहरी है। The squirrel is very beautiful. गिलहरी बहुत सुंदर है। There are strips on its body. उसके शरीर में धारियाँ बनी हुई है। सेड अस, यश ने कहा। हर्षिता सेड, अब हर्षिता बोल रही है, there is a story related to it, कि इसके पीछे एक कहानी जुड़ा हुआ है। तो क्या कहानी जुड़ा हुआ है? यहाँ पे इस कहानी के बारे में बतलाया गया है। What is the story, Yash asked. Yash पूछ रहा है कि वो स्टोरी क्या है। Lord Ram was building a bridge to cross the sea. भगवान राम समुद्र पार करने के लिए एक पुल बना रहे थे। Ram had an army of monkeys and bears. Shri Ram के पास बंदरों और भालुओं के आर्मी थे, सैनिक थे।
They were working day and night. उन लोग दिन रात मेहनत कर रहे थे, काम कर रहे थे। TheSquirrel also went there to help them. वहाँ पे गिलहरी भी जाती है मदद करने के लिए। It carried small pieces of sand in its mouth and dropped them into the sea. गिलहरी कंकड़ के छोटे छोटे टुकड़े अपने मुंह में उठाकर ले जा रही थी और समुद्र में डाल दे रही थी। Lord Ram saw this little creature. भगवान राम ने इस छोटे से जीव को देखा। He became very glad to see it. वे उसको देखकर बहुत ही खुश हो गए। He called TheSquirrel near him. उन्होंने गिलहरी को अपने नज़दीक बुला लिया। He lifted and squirrel in one hand and touched it with his fingers. वे उसको अपने एक हाथ में उठा लिए और उनके शरीर को स्नेह से सहलाए। From that day there are strips on its body. उस दिन से उसके शरीर में धारियां बन गया। These strips are the symbol of affection, said Harshita. ये धारियां स्नेह की निशानी है, हर्षिता ने कहा। Later on it became the most interesting work for brother and sister to watch TheSquirrel. बाद में दोनों भाई बहन के लिए गिलहरी को देखना सबसे दिलचस्प काम बन गया। TheSquirrel was running from one branch to another branch. गिलहरी एक डाल से दूसरे डाल में कूद कूद कर जा रहा था। It was searching something. वह कोई चीज़ को खोज रहा था। यश आस्क्ड, यश ने पूछा, What is it searching sister? कि दीदी यह क्या खोज रहा है? It is the searching the fruit which it was eating last day. वह उस फल को खोज रहा है जिसे वह पिछले दिन खाया था। Why is it searching that fruit? कि वह उस फल को क्यों खोज रहा है? There are a lot of fruits on the tree. पेड़ पर बहुत सारे फल लगे हुए हैं। Generally it finished one fruit, after that it bites another fruit. आमतौर पर वह पहले एक फल को ख़त्म करता है, उसके बाद दूसरे फल को खाता है। It does not waste them. यह उस फल को बर्बाद नहीं करता है। Today I saw it carry some seeds in its mouth. Does it store them? आज मैंने उसे देखा था कि कुछ बीज को अपने मुंह में वो ले जा रहा था। क्या वह इसे जमा कर रहा था? No, it does not store food. नहीं, यह भोजन जमा नहीं करता। It carries food for its baby. यह उस भोजन को अपने बच्चे के लिए ले जा रहा था। After some days they saw a baby squirrel moving behind mother squirrel. कुछ दिनों बाद उन लोग देखते हैं कि स्क्वायरल के साथ साथ में उसका एक छोटा सा बच्चा भी उसके पीछे पीछे घूम रहा है। Harshita and Yash became happy to find a new guest in their garden. Harshita और यश अपने बगीचे में एक नए मेहमान को देखकर बहुत खुश होता है।
Suddenly the baby squirrel fell on the ground while jumping from one branch to another branch. अचानक से बेबी स्क्वायरल जो होता है एक डाल से दूसरे डाल में कूदने के दौरान वह ज़मीन पर गिर जाता है। The baby squirrel was unconscious, और बेबी स्क्वायरल जो होता है वह बेहोश हो जाता है। Mother squirrel was watching it sadly, और उसकी माँ जो होती है वह दुखी होकर उसे देखने लगती है। Harshita brought a glass of water and poured it on the baby squirrel's mouth. Harshita एक ग्लास पानी ले आती है और बेबी स्क्वायरल के मुंह में डाल देती है। After some time it moved its tail. कुछ देर बाद वह अपने पूंछ को हिलाने लगता है। It got its sense and ran to its mother. वह होश में आ जाता है और भागकर अपनी माँ के पास चला जाता है। Both Harshita and Yash become very happy. Harshita और यश दोनों बहुत ही खुश हो जाते हैं। यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो गया है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। यहाँ पे इसका कुछ न्यू वर्ड्स दिया हुआ है, आप इसको पढ़कर एक बार कम से कम जरूर याद कर लें। और यहाँ पे इसका क्वेश्चंस दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर वन, इसमें ज़्यादा क्वेश्चन दिया हुआ नहीं है, चार क्वेश्चन मात्र है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू में राइट ट्रू और फॉल्स या ट्रू फॉल्स दिया गया है। और क्वेश्चन नंबर थ्री, यहाँ पे सेंटेंस को इधर उधर किया हुआ है, जो कि यहाँ पे इसको सही ढंग से सजाना है, प्रॉपर रूप में लिखना है सेंटेंस को। उसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर में फिर इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है। यहाँ पे गिवन वर्ड्स, जो वर्ड्स दिया हुआ है इसको चुन कर भरना है। तो आपको मैं बतला दूं कि आप वीडियो सही ढंग से देखेंगे, अदरवाइज फिर आप इसको पॉज करके लिख लेंगे, क्योंकि यहाँ पे बच्चों द्वारा भरा हुआ है और इसमें से कुछ गलत भी है, इसीलिए आप पॉज करके ना लिखें, वीडियो को ध्यान से देखें। इसका मैं आंसर आगे दे दूंगा। और क्वेश्चन नंबर फाइव, यहाँ पे एन ई एस नेस लगाना है किसी में, किसी में हुड लगाना है और किसी में सिप लगाना है। तो यहाँ पे भरा हुआ है काइंडनेस है, ऑनरशिप, चाइल्डहुड, मदरहुड, ग्रेटनेस हो गया, किंगनेस यहाँ पे, बॉयहुड, फ्रेंडशिप, डार्कनेस और फिटनेस यहाँ पे ऑलरेडी भरा हुआ है, इसका आंसर मैं आगे नहीं दूंगा। और क्वेश्चन नंबर सिक्स में सेंटेंस बनाने के लिए कहा गया है, तो यहाँ कई सारा सेंटेंस बन सकता है, तो ये बहुत ज़रूरी नहीं है, एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चंस नहीं आते हैं। आइए मैं आप लोगों को मुख्य क्वेश्चन आंसर बना के दिखाता हूँ। यह है चैप्टर फोर का question answer. Question number one, answer this questions. Which plant was at the gate of the garden? There was a tulsi plant at the gate of the garden. How did the squirrel help in building the bridge? The squirrel carried small pieces of sand in its mouth and dropped them into the sea. Why was the squirrel carrying seeds? The squirrel was carrying seeds for its baby. What did Harshita do when the baby squirrel fell? Harshita brought a glass of water and poured it on the baby squirrel's mouth. Question number two, इसमें ट्रू फॉल्स करने के लिए कहा गया है, तो यहाँ पे ट्रू फॉल्स डायरेक्ट इसका आंसर दे दिया गया है। और क्वेश्चन नंबर थ्री में इसका डायरेक्ट आंसर दिया गया है, जो जंबल वर्ड्स था उसको सही सेंटेंस बनाने के लिए कहा गया था, तो यहाँ पे डायरेक्ट सही सेंटेंस बना दिया गया है। क्वेश्चन नंबर फोर, यहाँ पे वर्ड्स को चुनकर इसमें भरने के लिए कहा गया था। तो यहाँ पे इसका डायरेक्ट आंसर दिया हुआ है, आप इसको देखकर अपने बुक में भर सकते हैं। यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग अगली वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।